आज हम बना रहे हैं परफेक्ट टेस्टी क्रीमी sabudana kheer. ये खीर इतनी बढ़िया है, आप इसे 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं घर में रखे किसी भी तरह के दूध के साथ। बहुत ही शानदार सरल रेसिपी मैं लेकर आई हूँ परफेक्ट मेजरमेंट के साथ। अगर आप बिगनर हैं तब भी आप ये रेसिपी ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। कई बार जब हम साबूदाने की खीर बनाते हैं तो जैसे ही हमने दूध में साबूदाना डाला, एक मिनट के अंदर ही खीर हमारी गाढ़ी हो जाती है और दूध एकदम गाढ़ा हो जाता है और जो साबूदाने की खीर है बिल्कुल भी टेस्ट नहीं लगती, अजीब सी स्मेल उसमें आ जाती है। तो ऐसा क्यों होता है, किन वजह से वो खीर परफेक्ट नहीं बनती, सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैं बताऊंगी, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो साबूदाने की खीर बनाने के लिए 50 ग्राम मोटे वाला साबूदाना लिया मैंने और इसे 3 से 4 बार हाथों से रगड़ कर आपको धोना है। सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप यही होता है इस खीर को बनाने का कि जो साबूदाना है इसे धोना है, क्योंकि इसमें स्टार्च है। पानी में डालते ही देखिए दूध जैसा पानी हो गया है। तो जब तक आपका पानी एकदम क्रिस्टल क्लियर ना हो तब तक आप इसे धोते रहिएगा रगड़ रगड़ कर। तो यहाँ पर देखिए पानी अच्छे से साफ है, अभी एकदम बढ़िया दिख रहा है। अभी सारा पानी निकाल दे इसका और इस 50 ग्राम साबूदाना में 100 एम एल गुनगुना दूध आप मिला दें, यानी कि 100 एम एल। तो एक तरीका तो ये है जिससे आप शानदार खीर बना सकते हैं। गुनगुने दूध में डालकर इसे 1 घंटा भिगो के रखें। परफेक्ट फुला हुआ और क्वांटिटी में डबल आपको मिलेगा, जिससे आपकी खीर परफेक्ट बनेगी। दूसरा तरीका देखिए, आपको लेना है 1 कप साबूदाना, कच्चा साबूदाना 1 कप ले लें आप। उसे अच्छे से 2-3 बार रगड़ रगड़ कर धोना है। दोनों ही तरीके में आपको साबूदाने को धोना है। उसके बाद 1 कप पानी में से 4 घंटे भिगो के रखना है और 4 घंटे के बाद आप देखेंगे कि इस तरीके का फुला हुआ साबूदाना आपको मिलेगा, बहुत ही शानदार। अगर आपको लगता है कि पानी की कोई बूंद उसमें है तो एक छलनी में उसे निकाल दे। हमें खिला खिला साबूदाना यूज़ करना है परफेक्ट खीर बनाने के लिए। उसके बाद आधा लीटर आपको लेना है दूध। तो आपके घर में जो भी दूध है आप उस दूध से खीर बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर अपने घर में रखा उबला हुआ दूध लिया है आधा लीटर। इसमें थोड़ा सा मैंने केसर डाला है जो कि ऑप्शनल है, इससे कलर अच्छा आता है खीर का। तो केसर डालने के बाद मीडियम हीट पर इसे आपको उबालना है, तो एक उबाल इसमें लगाना है। तो यहाँ पर ये जो दूध है ऑलरेडी उबला हुआ है, फिर भी मैं इसमें उबाल लगाऊंगी। अगर आपके पास कच्चा दूध है तो भी आप उसे उबाल लगाइए और सेम प्रोसेस फॉलो करिए। तो यहाँ पर इस टाइम दूध को गर्म करते हुए मध्यम आंच आपको रखना है, यानी कि मीडियम हीट, और लगातार चलाइएगा ताकि नीचे से ना चिपके। उसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट स्टेप, हमेशा खीर भारी बेस के बर्तन में बनानी है। मोटे मोटा जो बर्तन होता है ना, जैसे कि भारी बेस की कढ़ाई हुई, थोड़ा सा कुकर भारी होता है किचन में, तो उनमें ही खीर बनाना, उससे स्वाद बनती है और बहुत ही कढ़ी हुई खीर बनेगी, शानदार। उसके बाद भीगा हुआ जो साबूदाना था, एक कप प्लस दो टेबल स्पून मैंने लिया है आधा लीटर दूध के लिए। तो इस प्रोसेस को फॉलो करना आप, इतना ही साबूदाना लेना, अगर इससे ज़्यादा लेंगे तो खीर बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी और बिल्कुल भी स्वाद नहीं लगेगी। दूध में साबूदाना डालने के बाद लो टू मीडियम हीट पर सात से आठ मिनट इसे पकाएं और अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स इसमें डालें, जो भी आप खाते हैं। थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डालिएगा, इससे स्वाद अच्छा आता है। खीर को हमेशा लो फ्लेम पर ही पकाना है, इस बात का ध्यान रखें। बीच बीच में चलाते रहे। भारी बेस के बर्तन में खीर बनाएंगे तो खीर नीचे से चिपकेगी नहीं और हल्के बेस का बर्तन होगा तो खीर जल जाएगी और एक अजीब सा स्मेल उसमें से आएगा। तो लगातार मैंने इसे लो टू मीडियम हीट पर इसको मैंने सात से आठ मिनट पकाया और परफेक्ट साबूदाना हमारा पक चुका है, दूध के ऊपर फ्लोट कर रहा है। यही साइन है कि जो है साबूदाना की खीर मस्त बनकर तैयार होगी। अब इसमें डालेंगे ढाई टेबल स्पून चीनी या फिर अपनी पसंद के हिसाब से जितना भी मीठा आप खाते हैं वो मीठा आपको खीर को सात से आठ मिनट पकाने के बाद ही डालना है। चीनी इस स्टेज पर डालने से खीर का कलर भी बढ़िया आएगा और बहुत ही शानदार खीर बनेगी। अब आप कलर देखिए कितना बढ़िया आया है, तो ये चीनी की वजह से आया है। तो चीनी डालने के बाद तकरीबन तीन मिनट इसे आपको और पकाना है धीमी आंच पर। इससे खीर बहुत बढ़िया और कड़ी हुई बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर ये जो खीर है आपको भी पतली लग रही होगी, लेकिन ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। यहीं पर आपको गैस की फ्लेम बंद कर देनी है, क्योंकि ठंडी होने के बाद ये गाढ़ी होगी और उसके बाद हम खीर को सर्व करेंगे। तो यहाँ पर ये जो खीर है इसे किसी बर्तन में निकाल लें आप और आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखें। इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा और खीर बहुत ही बढ़िया लगेगी खाने में। तो व्रत में या फिर कभी भी आप ये खीर बनाकर ट्राई कर सकते हैं, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। स्टेप बाय स्टेप जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने आपको शेयर करी है ना, उन्हें ज़रूर फॉलो करना है, कोई गड़बड़ नहीं होगी, बहुत ही शानदार खीर बनेगी। आधे घंटे के बाद फ्रिज से निकाला मैंने इसे और अब देखिए थोड़े से पिस्ता भी मैंने इसमें डाले हैं, विच इज़ कम्प्लीटली ऑप्शनल. आप एज इट इसे सर्व कीजिएगा, बहुत बढ़िया ठंडी ठंडी ये लगती है। तो परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ हमारी मज़ेदार खीर बनकर तैयार है, जो कि खाने में बहुत टेस्टी है और बनाने में बहुत आसान है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। अगर खीर परोसते हुए आपको ऐसा लग रहा है कि खीर आपकी गाढ़ी हो गई है तो आप दूध को गर्म कर ले, उसमें चीनी मिलाकर, और उसके बाद थोड़ा सा दूध अपनी खीर में मिला ले और अच्छे से मिक्स कीजिएगा। आपकी खीर एकदम परफेक्ट टेस्टी बनकर तैयार हो जाएगी। लेकिन अगर आप ये मेजरमेंट फॉलो करेंगे तो गड़बड़ बिल्कुल नहीं होगी, guaranteed. Thank you for watching.